નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો. ધોરણ છની અંદર આપણે હવે આવે પુનરાવર્તન એક, પુનરાવર્તન જ. હવે એના પ્રશ્નનો એકમાં निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उसमें प्रश्न एक है, हमारे मन में कैसी भावना होनी चाहिए? तो उसका जवाब है, हमारे मन में किसी से बदला लेने की भावना नहीं होनी चाहिए। प्रश्न दो, हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या लिखा? हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा, तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही अच्छा आभूषण है। तीसरा प्रश्न, हमें पुस्तकें क्यों पढ़नी चाहिए? इसका जवाब है, पुस्तकें हमें ज्ञान देती है, वे अच्छे बुरे भले की पहचान भी कराती है। किताबों से हमने जिज्ञासा की पूर्ति होती है, ज्ञान विज्ञान को गतिमान रखने का काम पुस्तकें करती है। पुस्तकों से हमें अच्छी, सच्ची शिक्षा और सच्ची मित्रता का लाभ अवश्य मिलता है। इस तरह हमारे जीवन में पुस्तकों का बहुत महत्व है। अब आएगा प्रश्न चौथा, समय और शक्ति की बचत कैसे होती है? तो इसका जवाब है, कंप्यूटर जैसे वैज्ञानिक उपकरणों के प्रयोग से समय और शक्ति की बचत होती है। पांचवा प्रश्न है, खलीफा ने हसन को अपने दरबार में क्यों बुलाया? तो उसका जवाब है, एक दिन खलीफा अपना भेष बदलकर, एक दिन खलीफा अपना भेष बदलकर शहर में घूम रहे थे। एक जगह उन्होंने कुछ लड़कों को न्यायालय का खेल खेलते हुए देखा। वे छिपकर उनका खेल देखने लगे। जो लड़का न्यायाधीश बना था, उसकी समझदारी और निर्णय करने की पद्धति उन्हें बहुत अच्छी लगी। उन्हें लगा कि अली ख्वाजा और वाजिद के झगड़े को यह लड़का सुलझा सकता है, इसलिए उन्होंने हसन को अपने दरबार में बुलाया। छठा प्रश्न है, देवेंद्र ने भिखारी के लिए क्या किया? इसका जवाब है, अंधा और और बूढ़ा भिखारी राह के बीच पड़ा करा रहा था। देवेंद्र ने उसे वहां से उठाकर फुटपाथ पर बिठा दिया। जो रोटी बाहर गिरी हुई थी वह कटोरे में डाल दी। सड़क पर उसके बिखरे गए, बिखर गए पैसे भी कटोरे में डाल दिए। भिखारी के पाँव में जो लगे घाव से जो खून बह रहा था, इसलिए देवेंद्र ने उसे सहारा देकर अस्पताल ले गया और वहाँ उसने भिखारी को भर्ती करवा दिया। ठीक है तो ये हमारा छः के छः प्रश्न हमारे हो गए हैं, वो आपको नोटबुक में लिखने हैं। अब प्रश्न दो आया, निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो मैं पढ़ती हूँ। जीवन में खेल बहुत ही ज़रूरी है। खेल से मनोरंजन मिलता है, हमारी तंदुरुस्ती ठीक होती है, हम कभी बीमार नहीं पड़ते। रोज खेलने से खाया हुआ अन्न पच जाता है और शरीर में स्फूर्ति आ जाती है। खेल हमारे सारे शरीर को मजबूत बनाते हैं और हमारा दिमाग तेज करते हैं। जो लड़के नहीं खेलते वे आलसी और बीमार होते रहते हैं, बीमार हो रहते हैं। खेलते समय हमें अपने साथियों का ख्याल रखना पड़ता है, उनसे हम खून खूब मिलजुल कर खेलते हैं, जिससे हमें कई अच्छी आदतें आप ही आप आ जाती है। वे आदतें आगे जाकर हमारे लिए बड़ी लाभकारक होती है। इसलिए पढ़ाई के साथ साथ खेल पे भी पूरा जोर देना चाहिए। अब प्रश्न है, जीवन में खेल क्यों जरूरी है? इसका जवाब है, खेल से मनोरंजन होता है, तंदुरुस्ती ठीक रहती है और हम निरोगी रहते हैं। खाया हुआ अन्न जो है वो खेलने से पच जाता है और शरीर में स्फूर्ति हो हो जाती है। खेलते सा खेल में जो शरीर मजबूत और दिमाग तेज बनता है, इसलिए जीवन में खेल जरूरी है। दूसरा क्वेश्चन है, खेल के अभाव में क्या होता है? तो उसका जवाब है, खेल के अभाव में शरीर में आलस्य रहता है और भोजन का पाचन ठीक से नहीं होगा, होता और हमसे और इससे हमारा जो शरीर जो है स्वस्थ नहीं रहता और हम बीमार और तथा कमज़ोर हो जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, पढ़ाई के साथ खेल पर जोर देना चाहिए क्यों? क्योंकि हाँ, क्या पढ़ाई के साथ खेल पर जोर देना चाहिए? तो हाँ। क्यों? क्योंकि पढ़ाई के साथ खेल पर भी जोर देना चाहिए, क्योंकि खेलते समय हम साथियों के साथ मिलजुल कर खेलते हैं, हम साथियों का ख्याल रखते हैं, इससे हमें अपने आप ही कई अच्छी आदतें आ जाती है और ये आदतें हमारे भावी जीवन में बहुत उपयोगी साबित होती है। अब प्रश्न चार है, परिच्छेद का योग्य शीर्षक दीजिए। तो इसका योग्य शीर्षक है, पहला तो है खेल का महत्व है और दूसरा है खेल से लाभ। ठीक है, अब आगे है प्रश्न तीन में, निम्नलिखित विषय पर अपने विचार लिखिए। तो हमें, हमारे जो विचार जो है पहला है विज्ञान का महत्व। तो विज्ञान का महत्व है कि विज्ञान के, विज्ञान ने दुनिया को अनेक उपहार दिए हैं। क्या दिए हैं? विज्ञान ने हमें अनेक उपहार दिए हैं। रेल, मोटर, विमान, हेलीकॉप्टर जैसे यातायात के साधन हमें विज्ञान से नहीं दिए हैं। पानी के जहाज़, स्टीमरें, पनडुब्बियों भी उसी ने ही दी है। जिस बिजली के हमारे जीवन को तरह तरह की सुविधा मिलती है, वह भी विज्ञान ने के ही दिए हैं। और विज्ञान से हमें अनेक जीवन रक्षक दवाइयाँ मिली हैं। आधुनिक शल्य चिकित्सा ने बहुत को नया, बहुत तो को नया जीवन दिया है। आज खेती की नई नई पद्धतियों का विकास हुआ है। इससे देश में अनाज, साग सब्जी, फल आदि का उत्पादन बढ़ा है। ट्रैक्टर से हमें खेती करना बहुत आस, आसान हो गया है। और यदि विज्ञान न होता तो पुस्तकों की छपाई कैसे होती? तरह तरह के तरह तरह की मशीनें कैसे बनती? Cinema, Doordarshan, telephone, computer, mobile आदि हमें विज्ञान से ही मिले हैं। इसलिए विज्ञान का जितना महत्व बताया जाए उतना कम है। दूसरा प्रश्न है, देवेंद्र की मानवता। तो देवेंद्र को परीक्षा देने के लिए शीघ्र स्कूल पहुंचना था, परंतु रास्ते में उसे एक अंधा बूढ़ा और अपाहिज भिखारी कराता हुआ मिला। उसके पैर से खून बह रहा था। देवेंद्र ने सोचा कि इससे तुरंत अस्पताल ले जाना चाहिए। सहारा देकर वो लाचार भिखारी को अस्पताल ले गया और यहाँ और वहाँ उसे भर्ती करवाया। भिखारी के इलाज का प्रबंध करने के बाद वह परीक्षा देने स्कूल पहुंचा। मानव सेवा के लिए उसने परीक्षा की चिंता नहीं की। उसने भिखारी की जिंदगी को परीक्षा से अधिक महत्व दिया। इस प्रकार देवेंद्र ने अपनी मानवता का परिचय दिया। अब तीसरा आता है, जैसी हसन का सच्चा न्याय। तो वाजिद ने अली ख्वाजा की 500 मोटरें, मोहरे, सॉरी, मोहरे, वाजिद ने अली ख्वाजा की 500 मोहरे ले ली थी। सबूत न होने से काजी भी उसे चोर साबित नहीं कर सका था। खलीफा ने यह मामला हसन को सौंपा।
हसन ने सूझबूझ से काम लिया और उसने तेलियों द्वारा तेल की जाँच कराई और साबित कर दिया कि वाजिद ने ख्वाजा का तेल निकाल लिया था और घड़े में दूसरा तेल भरा था। उसी ने घड़े से ख्वाजा की मोहरें लिए ली थी। इस प्रकार बालक होने के बावजूद हसन ने अकलमंदी से काम लिया और सच्चा न्याय किया। अब आता है प्रश्न चार में, अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देते हुए हुआ पत्र लिखिए। तो ये पत्र आपको लिखना है। तो एक तरफ़ से आपको अपना सरनाम सा, नाम और सरनामा लिखना है और फिर प्रिय मित्र करके अपने मित्र का नाम लिखना है। फिर उससे कहना, फिर उसके दूसरी, और फिर कहना, लिखना है सप्रेम नमस्ते। फिर हमें लिखना है कि जैसे कि सत्तर नवंबर हो या तो पंद्रह पंद्रह दिसंबर हो या फिर सोलह मार्च हो तो जिस तरह से जिस तरह जिसका जन्मदिन होता है ज़रूर कि यहाँ पे ऐसा हो सकता है छब्बीस जनवरी के दिन भी किसी का जन्मदिन हो तो उसका भी आप लिख सकते हो कि छब्बीस जनवरी को तुम्हारा जन्मदिन है और तुम्हें मेरी खूब खूब बधाइयाँ। फिर लिखना है कि मित्र, मुझे तुम्हारे जन्मदिन की पार्टी का निमंत्रण पत्र मिला है। उसमें यदि मैं शामिल होता तो वह मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होती। परंतु उसी दिन मेरी बुआ के बेटे की शादी है। पूरा परिवार उसमें शामिल होगा। सबके साथ मुझे भी जाना पड़ेगा, इसलिए मैं तुम्हारी पार्टी में नहीं आ सकूँगा। आशा है तुम मुझे माफ़ कर दोगे। फिर दूसरे रीति में देख लिखेंगे, एक बार फिर बधाई और तुम्हारा मित्र, जो तुम्हारे मित्र का जो नाम होता है वो नीचे हमें लिख लेना है लास्ट में। ठीक है तो इस तरह से आपको बधाई पत्र का निबंध, अरे पत्र लिखना है, निबंध नहीं, पत्र लिखना है। अब प्रश्न पाँच है, कहावतों का अर्थ दीजिए, अर्थ लिखिए। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, इसका जवाब है अपराधी का द्वारा निर्दोष को धमकाना। अपराधी द्वारा निर्दोष को धमकाना। आसमान से गिरा खजूर में अटका, तो इसका जवाब है एक मुसीबत से छुटकर दूसरी मुसीबत में फंसना।
तीसरा है जैसी करनी वैसी भरनी। तो इसका जवाब है, अपने किए हुए बुरे काम का फल भुगतना। अपने किए हुए बुरे काम का फल भुगतना। आज के लिए हम ये पांच प्रश्न है, प्रश्न एक, प्रश्न दो, प्रश्न तीन, प्रश्न चार और प्रश्न पाँच। बस यहाँ पे ही हम हमारा पुनरावर्तन यहाँ पे ख़त्म करते हैं और दूसरे नेक्स्ट वीडियो में आगे हम देखेंगे पुनरावर्तन। आगे का जो है कहानी है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। अभी आप, आप एक, दो, तीन और चार और पाँच, पांच प्रश्न आपको अपनी कॉपी में लिखने हैं, ठीक है।